Hi friends, welcome to my channel stock rider. So friends, stock analysis video में आपका स्वागत है। और स्टॉक के analysis से पहले जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं वो मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं और लेटेस्ट मैंने कुछ videos पोस्ट किए हैं, आप जाके उन videos को देख सकते हैं। बहुत अच्छे स्टॉक्स की analysis हुई है और बहुत अच्छा प्रॉफिट सब लोगों ने बनाया है। तो जिन लोगों ने प्रॉफिट बनाया है उन लोगों के लिए कॉन्ग्रेचुलेशंस। तो चलिए बात करते हैं स्टॉक के बारे में। स्टॉक का नाम है रैमको सीमेंट्स लिमिटेड। 52 वीक का हाई है 687, 52 वीक का लो है 262। कब लगाया है? 29 मार्च को लगाया है, अभी दो दिन पहले। क्वांटिटी लास्ट ट्रेडिंग सेशन में ट्रेड हुई है एक लाख तिरानवे हज़ार एक सौ पैंतीस। डिलीवरी क्वांटिटी सतासी हज़ार आठ सौ चौदह। Delivery percentage forty five point four seven. Delivery percentage बहुत अच्छी है, यानी कि अब डिलीवरी बेस बाइंग हो रही है, ना कि सेलिंग। रैमको डॉट कॉम यह इस कंपनी की वेबसाइट, आप कंपनी की वेबसाइट विजिट कर सकते हैं और कंपनी के बारे में इंफॉर्मेशन ले सकते हैं, कंपनी का बिजनेस क्या है। मार्केट कैप है आठ सौ छियासठ करोड़ की, डेट है सत्तावन पॉइंट आठ करोड़ का, pledge percentage zero. Share holding pattern की बात करते हैं। प्रमोटर्स की लास्ट थ्री क्वार्टर में 54.45 से 54.38 नॉमिनल कम हुई है। एफ I I की 1.30 से 0.17, एफ I I बहुत ज़्यादा कम हो चुके हैं। डी I I nine point two zero से nine point seven seven, D I I बढ़ चुके हैं। पब्लिक यानी रिटेलर्स 35.05 से 35.67, ये भी बुलिश हैं। ओवरऑल शेयर होल्डिंग पैटर्न सही है। तो ये है इस स्टॉक का वनडे का chart. वनडे के chart में आर एस आई है 40। ये है वन वीक का chart, वन वीक के chart में आर एस आई 27 और ये है वन आवर का chart, वन आवर के chart में R S I sixty eight. Overall one day और वन आवर का chart, इन दोनों में आर एस आई बुलिश है, लेकिन वन वीक के chart में अगर आप आर एस आई देखोगे 27 के आसपास है, ओवरसोल्ड जोन में है। तो ये स्टॉक लास्ट ट्रेडिंग सेशन में two eighty one point two zero पे बंद हुआ है। तो ये है वीकली chart. वीकली chart में अगर बात करते हैं कोविड के टाइम के आसपास की, 73 के आसपास का ये स्टॉक है। 73 से ऊपर इसने हाई लगा दिया 784 के आसपास में, मोर देन 10 टाइम्स। उसके बाद से स्टॉक ने एक रेंज बना दी, एक चैनल के अंदर फंस गया यहाँ पे। लेकिन अगर आप देखोगे यहाँ पे इस स्टॉक को, यहाँ से इस स्टॉक में एक शार्प अप मूव आया, उसके बाद से स्टॉक एक फुली रेंज के अंदर फंस गया है। तो अभी इस स्टॉक में क्या कर सकते हैं जो लोग बहुत ऊपर के लेवल पे इन्वेस्टेड हैं?
उनके लिए सिर्फ यही कहना चाहूँगा कि आप अपने स्टॉक को एवरेज कर सकते हैं, बिकॉज इस स्टॉक में मूवमेंट अब स्टार्ट हो चुकी है और आज ये स्टॉक नियर अबाउट सिक्स परसेंट से ऊपर का अप मूव दिया है इस स्टॉक ने। तो यहाँ पे अगर वनडे के चार्ट में देखोगे एक बड़ी कैंडल है, हो सकता है यहाँ से स्टॉक थोड़ा और ऊपर निकल जाए, यहाँ पे थोड़ा और ऊपर जाए, यहाँ पे 300 के आसपास में, उसके बाद से फिर एक पुल बैक ले, वापस यहाँ पे 280 के आसपास में आए, उसके बाद से फिर एक डब्लू पैटर्न बना के ऊपर निकले। ये इसमें पॉसिबिलिटी है बिकॉज वन वीक के चार्ट में अगर आप देखोगे लास्ट कैंडल जो है वो इसने एक हैमर टाइप ऑफ कैंडल बनाई है, यानी कि अभी इस स्टॉक में बायर्स एंटर हो चुके हैं, सेलर्स कम है। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे ये स्टॉक और कितना नीचे आ सकता है, हो सकता है ये स्टॉक 270, 273 तक नीचे आ जाए, यहाँ से नीचे आके फिर वापस पुल बैक ले, डब्लू पैटर्न बन जाएगा, या फिर ये स्टॉक यहाँ पे अपने हाई के ऊपर निकलना शुरू करे तो भी आप एंट्री ले सकते हैं इस स्टॉक में। और वैसे भी अगर आप यहाँ पे देखोगे वन वीक के चार्ट में 784 का स्टॉक है, अब आपको 281 पे मिल रहा है। तो पॉसिबिलिटीज़ बहुत ज़्यादा हैं, दोनों पॉसिबिलिटी मैंने आपको बता दी है। यहाँ से ऊपर भी निकल सकता है और नीचे भी 270 के आसपास भी आ सकता है, उसके बाद से फिर ये वापस ऊपर जाने की कोशिश करेगा। तो वीकली चार्ट में अगर आप देखोगे यहाँ पे अगर ये ऊपर निकलता है तो 360 के आसपास पहला इसका जो ऊपर रेसिस्टेंस है वो है 360, मैंने बताया है 280 के आसपास से। अब ये मत बोलना कि एकदम से बहुत ऊपर लेवल बता दिया है। ये stock swing as well as positional भी आप रख सकते हो 360 के लेवल तक के लिए। उसके बाद से तो अपसाइड में फिर 477 के आसपास का ये टारगेट है इसमें, फिर उसके बाद ऊपर जहाँ पे ये ट्रेंड लाइन है, हो सकता है इसको टच कर जाए 500 के आसपास है। तो पोजिशनल भी आप लेके इस स्टॉक को रख सकते हैं, लेकिन जिन जिन लोगों को स्विंग ट्रेड देखना है थ्री टू फाइव परसेंट या फाइव टू टेन परसेंट, वो भी इस वो भी इस स्टॉक को बाय कर सकते हैं। वनडे के चार्ट में अगर आप लेवल देखोगे तो 310, देन उसके बाद में 350 के आसपास में, फिर 370 के आसपास में। तो ये आपके शॉर्ट टर्म के टारगेट्स हो जाएंगे। और पोजिशनल के टारगेट मैंने बता दिए, यहाँ से 370, देन उसके बाद में 470, उसके बाद में आपका 500 के आसपास में जो टारगेट है। तो swing as well as positional दोनों केस में आपको अपने टारगेट्स याद रखने हैं। सो फ्रेंड्स, ये थी इस स्टॉक की बेस्ट analysis. वीडियो अच्छी लगी हो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। कोई क्वेरी क्वेश्चन है आप वीडियो कमेंट बॉक्स में पोस्ट कर सकते हैं। और मेरा टेलीग्राम चैनल है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, आप जाके ज्वाइन कर सकते हैं। So thank you friends, thanks a lot, bye bye for now.